नमस्कार, मैं हूँ दीपाली राणा। आप देख रहे हैं कमोडिटी राउंडअप। और अगर बाजार की बात करें तो सोना, चांदी या फिर क्रूड ही क्यों ना हो, तीनों के ही भाव में लगातार हम बदलाव देख रहे हैं। ऐसे में क्या है निवेश की स्ट्रैटेजी, क्या क्रूड के दाम आगे और उछाल दिखा सकते हैं, सोने और चांदी के दाम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, इन सब पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ है प्रति फिनमार्ट के डायरेक्टर मनोज कुमार जैन, उनकी स्ट्रैटेजीज भी लेंगे और साथ ही बात करेंगे आपकी क्वेरीज की। लेकिन सोने पर सबसे पहले नजर डाल लेते हैं, जहां पर घरेलू बाजार में रिकवरी आते हुए दिखाई दी है और इंटरनेशनल मार्केट्स में भी थोड़ी सी रिकवरी बनी है। हालांकि यूएस का जॉब डेटा आने के बाद थोड़े प्राइसेस अंडर प्रेशर आए थे, लेकिन वापस से छिहत्तर हज़ार दो सौ पचहत्तर पर गोल्ड कारोबार कर रहा है। अब लेकर आते हैं आपके सामने कच्चे तेल को, जहां पर ब्रेंट अब 80 डॉलर्स के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ब्रेंट में एक एक स्ट्रेंथ बनते हुए दिखाई दी है घरेलू बाजार में भी और इंटरनेशनल मार्केट्स में भी। मनोज जी, सबसे पहले तो कच्चे तेल पर ही अपनी राय दीजिए। एक एक नीजर्क रिएक्शन हमने तेजी की तरफ बनते हुए देखा था ईरान इजराइल टेंशन्स के बीच में, उसके बाद प्राइसेस थोड़ा सा हल्के हुए और अब वापस से सर्ज दिखा रहे हैं। तो क्या ये मान के चलें जब तक ये जियोपॉलिटिकल रिस्क बना रहेगा प्राइसेस ऊपर नीचे के दायरे दिखा सकते हैं, या फिर तेजी ही आप देख रहे हैं कच्चे तेल में?
नमस्कार दीपाली जी, बिल्कुल जब तक जियोपॉलिटिकल टेंशन है तब तक यहाँ पे वॉलेटिलिटी बनी रहेगी मार्केट में, लेकिन टेक्निकली अगर बात करें तो 76.60 डॉलर जो है वो डब्ल्यूटीआई के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है चार्ट पे, और भारतीय बाजारों में भी 6440 एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। पिछले सप्ताह भी जब हम बात कर रहे थे तो 6000 6100 के आसपास कच्चा तेल ट्रेड कर रहा था, 6400 तक के लक्ष्य हमने सुझाए थे और वो लेवल के आसपास अब मार्केट ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो एक बार लॉन्ग की पोजीशन से एग्जिट करने की सलाह रहेगी, फ्रेश पोजीशन ये लेवल पे नहीं बनाना चाहिए। टेक्निकली एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, हाँ बिल्कुल जियोपॉलिटिकल टेंशन के चलते सपोर्ट जरूर है, लेकिन हम देख रहे हैं कि डॉलर इंडेक्स में भी मजबूती देखने को मिल रही है, तो उसके चलते एक प्रॉफिट बुकिंग यहाँ देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशन में एक बार मुनाफा वसूली कर लें। शॉर्ट सेल की सलाह इसलिए नहीं रहेगी क्योंकि जियोपॉलिटिकल टेंशन है, लेकिन एक बार लॉन्ग की पोजीशन में मुनाफा वसूली कर लेना चाहिए।
तो तेजी की पोजीशंस में प्रॉफिट्स ले सकते हैं, ये सजेशन आपके लिए कच्चे तेल पर राय दी गई है। नियर टर्म या फिर शॉर्ट टर्म के लिए कोई ट्रेड यहाँ पर रिकमेंड नहीं कर रहे हैं। गोल्ड पर क्या राय रहेगी आपकी?
हाँ, गोल्ड में एक पॉजिटिव मोमेंटम बना हुआ है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि 75,800 का जो सपोर्ट है वो आ, होल्ड होता हुआ दिख रहा है। फ्राइडे को भी जब हमने यूएस के जॉब डेटा आए थे उस समय एक नीजर्क रिएक्शन देखा था, लेकिन निचले स्तरों से शार्प जो है रिकवरी देखने को मिली थी। तो कहीं भी अगर डिप्स आते हैं 76,000, 76,100 तो वहां पे बाय किया जा सकता है 75,800 के स्टॉप लॉस से। ऊपर में 76,600 एक रेजिस्टेंस बना हुआ है, तो वो लेवल के आसपास एक बार मुनाफा वसूली करने की सलाह रहेगी।
ओके, तो ये राय आपके लिए गोल्ड पर है, जहाँ पर छिहत्तर हज़ार दो सौ छिहत्तर के मौजूदा लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। एक राय सिल्वर पर भी ले लेते हैं क्विकली, यहाँ पर आपकी क्या ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है मनोज जी?
आ, सिल्वर में फिलहाल थोड़ा सा वेट एंड वॉच रखना चाहिए। एक हम देखें तो काफी वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है। हमने फ्राइडे को 95,000 तक कीमतों को जाते हुए देखा था, उसके बाद यहाँ पे करेक्शन देखने को मिला है डॉलर इंडेक्स की मजबूती के चलते। में भी थोड़ा प्रेशर है तो थोड़ा वेट करना चाहिए डिप का। मेरा मानना है कि 92,000, 91,500 के रेंजेस में अगर सिल्वर आती है तो रिस्क रिवॉर्ड के लिहाज से वो बेहतर लेवल्स होंगे, तो वर्तमान लेवल पे अवॉइड करें। थोड़ा अगर डीप आता है तो फिर निचले स्तरों पर बाइंग की जा सकती है।
ओके, चलिए ये राय रही आपके लिए सिल्वर पर, जहाँ पर लोअर लेवल्स पर बाइंग की जा सकती है। रुकने एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के उस पार लेंगे क्विक क्वेरीज, चल वापस आते हैं। चलो फटाफट से लेते हैं हमें क्वेश्चंस को। मनोज कुमार जैन हमारे साथ मौजूद है आपकी क्वेरीज को आंसर करने के लिए। पहला सवाल हमें एसएमएस के थ्रू भेजा है इमरान खान ने औरंगाबाद से। चांदी पर इनका क्वेश्चन है, दो लॉट 91,400 पर खरीदे हैं, जानना चाहते हैं क्या करें, बताइए मनोज जी।
हाँ, फिफ्टी परसेंट यहाँ पे मुनाफा वसूली करें और फिफ्टी वन परसेंट में कॉस्ट का स्टॉप लॉस रखें। 94,000 के आसपास के स्तर मिले तो बची हुई पोजीशन में भी एक बार प्रॉफिट बुकिंग कर लें।
तेजस भट्ट ने सवाल भेजा है गुजरात से, गोल्ड पर इनका क्वेश्चन है, दो लॉट पिछहत्तर हजार पाँच सौ के भाव पर लिए हुए हैं, जानना चाहते हैं प्राइसेस यहाँ से और सर्ज होंगे क्या?
आ, गोल्ड में पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं, 76,700 तक जाने की पॉसिबिलिटी दिखती है, वो लेवल पे एक बार प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। ओवरऑल लॉन्ग टर्म ट्रेंड सोने और चांदी का काफी पॉजिटिव है, लेकिन हम टेक्निकली बात करें तो एक रेजिस्टेंस पॉइंट पे दोनों आ, जो है मेटल्स ट्रेड कर रहे हैं, इसलिए ऊपरी लेवल्स पे थोड़ी मुनाफा वसूली जरूर देखने को मिल सकती है, लेकिन आ, लंबी अवधि का जो ट्रेंड है सोने और चांदी का वो पॉजिटिव बना हुआ है।
राजेश कुमार का सवाल है दिल्ली से, जिंक पर दो लॉट 210 के भाव पर खरीदे हुए हैं, जानना चाहते हैं निकले इस पोजीशन से होल्ड रखें।
बिल्कुल ये लेवल पे एक बार प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। 292 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जिंक अक्टूबर वायदा के लिए, और हमने देखा है कि आ, वो लेवल पे रेजिस्ट करती हुई दिख रही है कीमतें, तो एक बार ये लेवल पे मुनाफा वसूली करें। डिप्स में कीमतें कहीं भी एक बार फिर 276, 270 के जोन में मिले तो वहां पे री इंटर कर सकते हैं। वर्तमान लेवल पे एक बार मुनाफा वसूली की सलाह रहेगी।
नीतीश मेहरा का सवाल है रांची से और सवाल इनका नेशनल गैस पर है, एक लॉट 196 के प्राइस पर लिया हुआ है, प्रॉफिट्स लें या होल्ड रखें?
आ, अगर लंबी अवधि के निवेशक है तो होल्ड कर सकते हैं। अभी हमने 255 एक रेजिस्टेंस था, वहां तक कीमतों को जाते हुए देखा था। करेक्शन में हमारा मानना है कि 230 तक कीमतें एक बार आ सकती है, वर्तमान लेवल से 7 से 8 रुपए की ओर गिरावट आ सकती है। छोटी अवधि के निवेशक है तो मुनाफा बुक कर लें, और लंबी अवधि के लिए अगर पोजीशन होल्ड करके रखना चाहते हैं तो 224 के स्टॉप लॉस से होल्ड कर सकते हैं। ऊपर में 255 एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है, वहां पे मुनाफा वसूली करें।
ओके, चलिए राय रही आपके नेचुरल गैस पर। अच्छा शो को समेटे उससे पहले quickly Manoj ji agri commodity pack से कुछ ट्रेड्स हैं क्या आपके पास, कुछ रिकमेंड करेंगे क्या?
यहाँ पे ग्वार सीड में एक अच्छा करेक्शन हमने पिछले हफ्ते देखा था। नवंबर का वायदा भी 55.25 के आसपास चल रहा है। फिफ्टी फाइव हंड्रेड के आसपास नवंबर कॉन्ट्रैक्ट में बाई की सलाह रहेगी। फिफ्टी फोर हंड्रेड फोर्टी के स्टॉप लॉस से ऊपर में यहाँ फिफ्टी सिक्स हंड्रेड तक के लक्ष्य जो है वो रखे रखे जा सकते हैं।
ओके, चलिए, तो ये सजेशन रहा आपके लिए ग्वार सीड पर। अच्छा, एक सवाल आया है रमेश का और उनका सवाल है बेस मेटल्स पर जाना चाहते हैं, कॉपर में एंट्री लेना इन Levels पर कैसा रहेगा?
वेट करना चाहिए थोड़ा, 840 के आसपास अगर मिले कॉपर तो वहां पे फ्रेश एंट्री की सलाह रहेगी। वर्तमान लेवल पे जो है रिस्क रिवार्ड फेवरेबल नहीं दिखता है, तो एक बार अवॉइड करने की सलाह रहेगी।
चलिए, तो अवॉइड करने की सलाह है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवरेबल नहीं लगता। 854 पर कॉपर फिलहाल ट्रेड करते हुए। Thank you Manoj ji, show में आने के लिए, स्ट्रैटेजीज और क्वेरीज को आंसर करने के लिए शुक्रिया। रुक रहे हैं एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के उस पर आवाज समाचार। नमस्कार।